हाँ जी <clears throat> गुड मॉर्निंग। तो आज जो अभी जो डिस्कशन करेंगे वो करेंगे बिल्कुल simple chapter international financial management. RTP में एक क्वेश्चन डला हुआ है मई 2024 और वो क्वेश्चन ऐसा क्वेश्चन डला आरटीपी में अगर देखोगे टोटल तीन ही क्वेश्चन है जो थोड़े से अलग क्वेश्चन है। उसमें एक क्वेश्चन आईएफएम का <clears throat> जो कैपिटल बजटिंग मिक्स करके है और ऐसा क्वेश्चन आईसीएआई के स्टडी मैट में नहीं है, तो वो क्वेश्चन आपको देखना होगा किसी भी हालत में, चांसेस ज़्यादा है। खैर, पर हम लोगों ने जितना भी किया हुआ है आईएफएम में वो पहले रिवाइज कर लेते हैं और आरटीपी मई 2024 का मैं तो अपलोड कर ही दूँगा। <clears throat> सर आईएफएम के लिए के पहले क्या हमें कैपिटल बजटिंग का नॉलेज चाहिए? यस, क्योंकि इन्फ्लेशन पिक्चर में आएगा, तो आपका कैपिटल बजटिंग होना जरूरी है आईएफएम होने से पहले, और फॉरेक्स होना जरूरी है क्योंकि आईआरपी और परचेसिंग पावर पैरिटी का मैं यूज और दोनों चैप्टर करना जरूरी है, तभी आईएफएम बहुत अच्छे से समझ में आए। ज़्यादा क्वेश्चन है नहीं और ज़्यादा टाइम का वीडियो भी नहीं बनेगा, ये बड़ी मुश्किल से हाफ एन आवर एक घंटे से पहले पहले ख़त्म हो जाएगा और मैं आपका टाइम पास नहीं करना चाहता। आईएफएम में हमें आठ नंबर का क्वेश्चन आएगा, मतलब आठ नंबर का आता था, अभी तो कह नहीं सकते। अ, अगर मैं कहूँ तीन इलस्ट्रेशन भी दे रखे हैं, वो मैं कवर नहीं करवा रहा हूँ, वो बहुत बड़े इलस्ट्रेशन, मतलब उसको करने में दो घंटे लग जाएंगे। हालांकि वो क्लास जिसको देखना है मैंने आपको वीडियो दे रखा था। खैर फटाफट से रिवीजन करते हैं। आईएफएम दो पार्ट में कवर कर रहा हूँ। पार्ट टू तो हालांकि कुछ है ही नहीं है, पार्ट वन है इंटरनेशनल कैपिटल बजटिंग, वो करना जरूरी है। It means आपका कैपिटल बजटिंग का नॉलेज जरूरी है, सीएफएटी वगैरह आएगा, कैपिटल बजटिंग है तो ये आराम से हो जाए। एक बार देख लें, स्टार्ट कर रहे हैं हम कि आखिर इसमें है इंटरनेशनल कैपिटल बजटिंग कुछ भी नहीं, सुनना ध्यान से, बस कॉन्सेप्ट लेते हुए चल रहा हूँ। मान लो यह इंडिया और एक कोई पर्सन है जो यूएस में पैसा लगाना चाहता। अभी तक क्या हो रहा था कैपिटल बजटिंग में, एडवांस कैपिटल बजटिंग में हम इंडिया के ही है और हमें इंडिया में ही पैसा लगाना है। यहाँ ऐसा नहीं है, आप यूएस के रहने वाले हो, सॉरी इंडिया के रहने वाले हो और आपको प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है यूएस में, तो यूएस में जो करेंसी चलती है वो चलती है डॉलर। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं। कब पैसा लगाओगे? आज। तो सर आज एक हजार डॉलर लगाना है और रेट चल रहा है एटी रुपीस, तो उस हिसाब से आज मुझे इंडिया से पैसा लेना उठाना पड़ेगा। और कितने रुपए की जरूरत पड़ेगी सर? जरूरत पड़ेगी हमको अस्सी हजार रुपए।
अस्सी हजार रुपए का अरेंजमेंट कहाँ से करोगे? इंडिया से करोगे, और इंडिया में कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है? 15%। ठीक है सर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब जब कि आप यूएस में प्रोजेक्ट लगाओगे, पैसा डॉलर में लग रहा है तो आएगा भी तो डॉलर, और फ्यूचर में हमारा अनुमान है कि डॉलर आएगा 500, 400, 300। ठीक। अब सवाल यह है हमें एनपीवी निकालना कुछ नहीं, तो सर एनपीवी कैसे निकाले? सबसे बड़ी बात यह है कि यार पैसा तो आज हमारा अस्सी हजार रुपए लग रहा है और यहाँ का कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है, डिस्काउंटिंग रेट कितना है, पंद्रह परसेंट, फिफ्टीन परसेंट। तो चलो ठीक है, पैसा अस्सी हजार लोग, पैसा आ कितना रहा रुपीज में, ये कैसे पता करें? It mean सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो फ्यूचर में डॉलर्स आ रहा है इसको हमें कन्वर्ट तो करना पड़ेगा इंडियन करेंसी में, और कन्वर्ट करने के लिए हमें रेट्स चाहिए। या तो रेट्स दिया रहेगा या तो रेट्स हमें निकालना पड़ेगा, और निकालना जो पड़ेगा it means इसको किस रेट से कन्वर्ट करेंगे, फॉरवर्ड रेट, इसको फॉरवर्ड रेट और इसको थर्ड ईयर का फॉरवर्ड रेट, और वो आएगा कहां से, आईआरपी यूज करना पड़ेगा या purchasing power parity use, that's it, और कुछ नहीं। तो हमें करना क्या है, आज पैसा कितना जा रहा है, अस्सी हजार रुपया। पैसा जो आएगा उसको कन्वर्ट करोगे तो यहाँ रुपीज आ जाएगा, और उसको हम डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग कर देंगे और एनपीवी निकालेंगे। एनपीवी पॉजिटिव आया तो एक्सेप्ट कर लेंगे, एनपीवी नेगेटिव आया तो रिजेक्ट कर लेंगे। सिंपल तरीका, इसको बोलते हैं डोमेस्टिक करेंसी अप्रोच, या इसे बोला जाता है होम करेंसी अप्रोच। ठीक है, और एक भी तरीका, तरीका ये है कि सर एक काम करते हैं ना, हम डॉलर में ही एनपीवी निकाल लेते हैं, टेंशन कर, कर सकते। जब डॉलर में एनपीवी निकालेंगे सर तो डिस्काउंटिंग रेट क्या 15% यूज कर सकते हैं? नहीं कर सकते। हमें जो डिस्काउंटिंग रेट है उसको एडजस्ट करना पड़ेगा, उसको हमें यूएस का डिस्काउंटिंग रेट बनाना पड़ेगा। सर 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 समझ में नहीं आया, समझो समझो थोड़ा सा। यहाँ डिस्काउंटिंग रेट है मान लो 15%, यहाँ का इन्फ्लेशन रेट कितना है 14%, और यहाँ का इन्फ्लेशन रेट है 8%। सुनना ध्यान से। अब ये जो रेट है ये रेट ज्यादा क्यों है? क्योंकि यहाँ का इन्फ्लेशन ज्यादा है, जबकि यहाँ का इन्फ्लेशन कम है तो डिस्काउंटिंग रेट भी कम होना चाहिए। तो जब इसको आप डिस्काउंटिंग करोगे ना तो आपको जो रेट है उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, और कहाँ के रेट से कन्वर्ट करना पड़ेगा? मतलब सर इसमें क्या इन्फ्लेशन भी जुड़ा हुआ है? यस, पर इसमें कहाँ का इन्फ्लेशन जुड़ा हुआ है? इंडिया का, वो हटाना पड़ेगा और यूएस वाला ऐड करना पड़ेगा, that's it. और हटाते कैसे हो? तो हटाते कैसे हो? डिवाइड करके मैं करवा चुका हूं। और सर, अ, ऐड कैसे करते हो? मल्टीप्लाई करके, that's it. मतलब इसमें से मैंने हटा दिया कहाँ का इन्फ्लेशन रेट, इंडिया का, और कहाँ का बना दिया यूएस का, यूएस का ऐड कर दिया, तो अब डिस्काउंटिंग रेट हो गया। अब आराम से मैं इसको डिस्काउंटिंग कर सकता हूं।
इसको बोला जाता है फॉरेन करेंसी। खैर मैं एग्जांपल से, it means हमें दो अप्रोच से काम करना, एक होता है होम करेंसी अप्रोच, एक होता है foreign currency. Home currency approach में बस याद रखना है कि फॉरेन करेंसी जो डॉलर है उसको आपको होम करेंसी में कन्वर्ट करना पड़ेगा और फॉरवर्ड रेट यूज करना पड़ेगा, और फॉरवर्ड रेट या तो दिया रहेगा या तो आईआरपी या परचेसिंग पावर से हम काम कर। फॉरेन करेंसी अप्रोच में कुछ करना नहीं है, बस डिस्काउंटिंग रेट को आपको फॉरेन करेंसी का बनाना पड़ेगा, जिसको मैं एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट बोल रहा हूं। हालांकि एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट ना भी बोलो तो चलेगा, आपको डिस्काउंटिंग रेट वहां का निकालना पड़ेगा और फिर उसके बाद आपको एनपीवी निकालना पड़ेगा। और जो फाइनल एनपीवी आएगा तीन साल बाद, जो भी है, जो एनपीवी आ गया तीन साल के कैश फ्लो का डिस्काउंटिंग किया इसको, और जो एनपीवी आया, एनपीवी मतलब आज का वैल्यू, और उसको स्पॉट रेट से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है सर, एक एग्जांपल से समझाओगे तो मजा आएगा। एग्जांपल नंबर वन, देखिए एक ही example. Sir, Indian company evaluating a project in US, cost of project मैंने जीरो हटा दिया, मैं ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं चाहता, वन थाउजेंड। तो सर यूएस में पैसा लगाना है, यस, एक हज़ार डॉलर लगाना, पैसा आएगा, अनुमान है थ्री हंड्रेड फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में फाइव हंड्रेड और थर्ड ईयर में सिक्स हंड्रेड। स्पॉट रेट दिया है, रिस्क फ्री रेट इंडिया का दिया है सिक्स परसेंट और यूएस का दिया है टू परसेंट। क्यों दिया होगा आपको पता है, फॉरवर्ड रेट निकाल। और रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न कितना है सिक्सटीन परसेंट, और ये रुपीज टर्म में, मतलब यही का है। आपको कॉस्ट ऑफ एनपीवी निकालना है, एक तो होम करेंसी अप्रोच में और एक foreign currency. Home currency approach से क्या करते सर? होम करेंसी अप्रोच में जो फॉरेन करेंसी है ना, हाँ, उसको हम होम करेंसी में कन्वर्ट करते थे। उसके लिए हमें एफआर चाहिए होता था और एफआर के लिए हम इन रेट्स का यूज किया। फॉर्मूला आपको अच्छे से पता है, ये स्पॉट रेट है, ऊपर रुपया का रेट आएगा, नीचे डॉलर का रेट आएगा। तो ये आ गया फर्स्ट ईयर का, इसको मैंने यहाँ यूज कर लिया, ये आ गया सेकेंड ईयर का, इसको मैंने यहाँ यूज कर लिया। कोई दिक्कत है यहाँ तक? नहीं सर। अब बड़ा आसान काम हो गया। आज पैसा ये डॉलर्स में है ना, आप इसको टेबल को ऐसे भी बना सकते हो। सर आज जाएगा वन थाउजेंड डॉलर, फ्यूचर में आएगा three hundred, five hundred, six. Spot rate मालूम है सेवेंटी फाइव, एक साल बाद का, दो साल बाद का, तीन साल बाद का। उसको जब मैंने मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया रुपया, और इसको मैंने डिस्काउंटिंग किया सोलह परसेंट से तो ये आ गया, और ये कैश इनफ्लो ये आउटफ्लो है, माइनस करने पे फाइनल आंसर आया सेवन सिक्स थ्री।
और एनपीवी पॉजिटिव है तो हमें प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए। दूसरा अप्रोच में क्या होगा? तो दूसरा अप्रोच में ये इंडिया का डिस्काउंटिंग रेट है, इसमें से इंडिया का इन्फ्लेशन हटा देंगे या इंडिया का रेट ऑफ इंटरेस्ट हटा देंगे या रिस्क प्रीमियम, रिस्क प्रीमियम हटाना है और यूएस वाला ऐड करना। ये फॉर्मूले पे मैं नहीं जा रहा हूँ। तो हमें डिस्काउंटिंग किस रेट से करना पड़ेगा? 11.62% से। ओके, इसके बाद बड़ा आसान काम है, ये सब डॉलर में ही दिया हुआ है, सब कुछ डॉलर में है। डिस्काउंटिंग 11.62 से कर दिया तो डिस्काउंटिंग करने पे ये आ गया और ये एनपीवी आ गया है डॉलर में 101 पॉइंट। और सिंपल है, एनपीवी मतलब प्रेजेंट वैल्यू, जब आज का वैल्यू निक-, निकला हुआ है तो उसको हमने स्पॉट रेट से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया एन। और ख़ास बात है सर, ये एनपीवी ले लीजिए चाहे ये एनपीवी ले लीजिए, क्या लगभग सेम आएगा? यस, सेम ही आना है, अप्रोक्सीमेशन की वजह से अंतर आ सकता है, सेम ही। सर हम करेंगे कैसे एग्जाम में, डिपेंड करता आपको दिया रहेगा कौन सी अप्रोच से करें। और सर कुछ ना दिया है तो मुझे होम करेंसी अप्रोच ज़्यादा पसंद आता, मैं होम करेंसी अप्रोच से ही करूँगा। हालाँकि ज़रूर एक नोट लिख दूँगा कि ये जो क्वेश्चन है हम होम करेंसी अप्रोच से कर रहे हैं। चलिए स्टार्ट करें question. Question number one, T Y K one, T Y K one हमारे ए एफ एम मॉड्यूल लिखा A B C limited considering a project in U S, U S में पैसा लगा रहे हो और पैसा कितना लगा रहे हो, एक सौ दस, one million ten lakh dollar, ठीक है सर, एक करोड़ दस लाख है, ठीक है, पाँच साल लाइफ है, स्पॉट रेट है फोर्टी एट, रिस्क फ्री रेट यहाँ का दिया हुआ और इंडिया का भी दिया हुआ है और कैश फ्लो इन डॉलर्स दे रखा, ठीक है, एनपीवी, और एनपीवी बोला है यूजिंग फॉरेन करेंसी अप्रोच और डिस्काउंटिंग रेट है 14%। तो आपको इसी को डिस्काउंटिंग करना है। डिस्काउंटिंग रेट आपको हटाना पड़ेगा 1.14, हटाना पड़ेगा यहाँ का इंडिया का रिस्क प्रीमियम और वहाँ का ऐड करना, और उसके बाद एनपीवी निकालोगे। ये मैंने आपको होमवर्क दे रखा था क्योंकि एग्जाम्पल आपने किया हो, चाहो तो प्रैक्टिस के लिए कर सकते ओके, पर इससे अच्छा क्वेश्चन मुझे ये समझ में आया था, क्वेश्चन नंबर 2। ये हमारे ए एफ एम मॉड्यूल का तो नहीं है पर एग्जाम में आया था जनवरी 2021 में। अच्छा क्वेश्चन है, एक बार देखिए क्या लिखा। एक्स लिमिटेड एक इंडियन कंपनी है और इन्वेस्टमेंट कर रहा है एक crore sixty five lakh Latin America, life है 5 साल, स्पॉट रेट दिया हुआ, all investment revenue in dollar, ठीक है भाई डॉलर्स में आएगा, डॉलर और रुपये, रिस्क फ्री रेट दिया हुआ, सेम ही क्वेश्चन है जो किया था।
बस यहाँ आपको कौन सी अप्रोच से, फॉरेन करेंसी अप्रोच। सर ये तो सेम ही क्वेश्चन है, हाँ जी ये वाला क्वेश्चन कर ले तो चलेगा। फॉरेन करेंसी अप्रोच से बोला तो इस डिस्काउंटिंग रेट को हमको ठीक करना, 1.12 में से इंडिया का हटाया यूएस का ऐड किया तो हमें डिस्काउंटिंग करना हो, करना होगा 9.93 डॉलर से दिया हुआ है, डिस्काउंटिंग करेंगे 9.93% से, प्रेजेंट वैल्यू किया तो ये आ गया पीवीसीआई, उसमें से 165 लैक्स, 1 करोड़ 65 लैक्स माइनस किया तो ये एनपीवी, पर ये एनपीवी किसमें आया, डॉलर्स में, उसको हमें इंडियन में कन्वर्ट करना पड़ेगा स्पॉट रेट से। स्पॉट रेट से जब मैंने कन्वर्ट किया और एनपीवी पॉजिटिव है तो क्या प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए, यस प्रोजेक्ट एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन था what will be the impact if there is a withholding tax of 10% applicable on the project. इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब भाई साहब आप यूएस में इन्वेस्ट कर रहे हो या लैटिन अमेरिका में इन्वेस्ट कर रहे हो? यूएस में, यूएस में इन्वेस्ट कर रहे हो, ठीक है भाई। तो जो डॉलर है ना वो आपको मिलेगा नहीं, उस पर टीडीएस कट जाएगा। विथ होल्डिंग टैक्स क्या है, टीडीएस है और कुछ नहीं। तो सर टीडीएस तो हर साल कटेगा, यस, तो टीडीएस हर साल कटने के बाद 10% काटने के बाद यहाँ डॉलर लिखोगे, मल्टीप्लाई करोगे और फिर से एनपीवी निकल। अल्टरनेटिव क्या है, क्यों आप बार बार कर रहे हो? ये जो पीवीसीआई आया है ना, इसी में 10% टीडीएस काट दो, आंसर एक ही आएगा। वही किया है, हमारे पास जो आया है उसमें से 10% टीडीएस काट दिया तो नेट पीवीसीआई आ गया, पीवीसीओ तो ये नेगेटिव आ गया। अगर ये नेगेटिव है तो हमें प्रोजेक्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। ओके सर, क्वेश्चन सिंपल था, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं, पर ये वाला क्वेश्चन में विथ होल्डिंग टैक्स भी था तो मुझे पर्सनली ऐसा लगा कि यार ये वाला क्वेश्चन करना ज़्यादा ठीक है। Okay sir, question number 4 T Y K two, अच्छा क्वेश्चन है इसलिए मैंने करवाया हूँ, तो प्लीज़ इस क्वेश्चन को भी कर, प्लीज़ ये चैप्टर छोड़ने का सेंस नहीं बनता, क्योंकि ये चैप्टर कुछ है नहीं, ये चैप्टर रिवीजन है एक प्रकार से कैपिटल वेस्टिंग और, अ, फॉरेक्स का रिवीजन चल रहा है, बाकी और कुछ भी नहीं। इसको इस ये चैप्टर छोड़ के जाने का सेंस ही नहीं, क्योंकि इसमें कुछ सीखने वाली बात नहीं है, बस एक बार रिवाइज ही करना है। देखिए, देखिए X Y limited is engaged in large retail business in India, और आपको एक्सपांशन करना और पैसा कहाँ लगाना, अफ्रीका। आगे बढ़ रहे हैं।
लिखा the exchange rate for currency of the propose African countries extremely volatile and rate of inflation. Africa में रेट ऑफ इंटरेस्ट, अ, इन्फ्लेशन दिया है 40% और इंडिया में दिया है 10%। ठीक है, management of X Y limited को लग रहा है कि ये फ्यूचर में भी यही रहेगा, मतलब जा-, अ, इन्फ्लेशन रेट वहाँ 40% ही रहेगा, हमारे यहाँ 10% है। कैश फ्लो दिया है रियल टर्म, रियल समझते हो ना? यस सर, रियल का मतलब सर विदाउट इन्फ्लेशन। ठीक है, अ, इंडिया और अफ्रीका का कैश फ्लो दिया है पहले 3 साल का, और ये जो कैश फ्लो दिया ये रियल, रियल कैश फ्लो, और अफ्रीका में जो चलता वो चलता रेंट, पर ये रियल दिया। सर अफ्रीका में पैसा जाएगा, पैसा जाएगा, पैसा जाएगा, पैसा जाएगा, सॉरी ये इंडिया का दिया है, और अफ्रीका में रेंट चलता है, ये इंडिया का। सर इंडिया में पैसा जाएगा, इंडिया में माल बन रहा होगा, और सर अफ्रीका से में पैसा शुरू में तो जाएगा पर आएगा आएगा आएगा, लेकिन ये रियल कैश फ्लो। अब क्वेश्चन बताएगा कि इसको नॉमिनल में कन्वर्ट कीजिए, इन्फ्लेशन रेट हमको पता है, इन्फ्लेशन रेट यहाँ का कितना परसेंट चल रहा है भाई, तो 40%, और यहाँ का कितना परसेंट चल रहा है, 10%। X Y let X Y limited assume that three year nominal, वो कहना चाहता है कि आप भाई रियल कैश फ्लो से काम मत करना, आपको नॉमिनल कैश फ्लो से, आप नॉमिनल कैश फ्लो से काम, नॉमिनल कैश फ्लो, ठीक है। तो बोले 3 साल का जो नॉमिनल कैश फ्लो है वो कंटिन्यू होगा हर साल, परपेचुअल बोल दिया है। ओके, मतलब sir C cash flow fourth year का डिवाइडेड बाय के माइनस जी करके टर्मिनल वैल्यू निकलेगा। हाँ जी भाई, और आपको नॉमिनल कैश फ्लो अप्रोच से ही क्वेश्चन बना। और अभी स्पॉट रेट दे रखा है African rand six two पर rupees. You are required to calculate NPV of the proposed investment considering the following. जो अफ्रीकन रैंड है, जो अफ्रीकन करेंसी है, उसको कन्वर्ट कर देंगे हम किसमें, रुपया में, और डिस्काउंटिंग करेंगे रिस्क एडजस्टेड रेट से। तो बच्चे बड़े कंफ्यूज है कि सर रिस्क एडजस्टेड रेट तो आपने ये बताया था कि इन्फ्लेशन हटा, बेटे रिस्क एडजस्टेड रेट उसको नहीं बोला जाता। It means यहाँ रिस्क एडजस्टेड रेट जो इंडिया में है वो 20% दिया है, जितना रिस्क है उसके हिसाब से। मैंने रिस्क एडजस्टेड बोल के थोड़ी सी गलती कर दिया था। वो ये बताना चाहता है भाई कि जिस प्रोजेक्ट में जितना रिस्क है ना उसके हिसाब से डिस्काउंटिंग रेट 20%, आपको 20% से ही डिस्काउंटिंग करना है, और वो इंडिया का ही है, और इंडिया का risk adjust, risk free rate नहीं है, रिस्क एडजस्टेड रेट।
अब मैंने रिस्क एडजस्टेड बोल दिया था ये मान के कि यार वो इंडिया अफ्रीका में जो पैसा लगा रहा है और अफ्रीकन करेंसी को अगर डिस्काउंटिंग कर रहा है तो रिस्क को एडजस्ट करना पड़ेगा। तो सब बच्चे कंफ्यूज हो गए कि सर ये वाला रेट वहाँ का भी है और वो ये वाला रेट यहीं का इंडिया का है और डिस्काउंटिंग रेट भी दिया हुआ है। ओके, हमें करना क्या है इस क्वेश्चन में? सर हमें ये करना सबसे पहला काम है कि अफ्रीकन करेंसी को, अफ्रीकन रैंड्स को इंडिया में कन्वर्ट करना। उसके लिए हमें क्या चाहिए? फॉरवर्ड रेट। क्या इन्फ्लेशन रेट हमें दोनों जगह का दिया हुआ है? यस। उस इन्फ्लेशन रेट को लेते हुए हमें क्या निकालना पड़ेगा? Forward rate. तो अफ्रीकन रैंड सिक्स, तो ऊपर अफ्रीका का इन्फ्लेशन रेट, नीचे इस तरह से हम क्या निकालेंगे? फॉरवर्ड रेट। चल गया, बोलो हाँ। इसके बाद कैश फ्लो निकालेंगे। तो कैश फ्लो पहले इंडिया का लिखे कि अफ्रीका का? बेटे पहले अफ्रीका का कैश फ्लो लिखते हैं और कौन सी करेंसी में लिखते हैं? रैंड्स में ही लिखते हैं। तो मैंने पहले अफ्रीका का कैश फ्लो लिखा, ये अफ्रीका का कैश फ्लो लिखा रैंड्स में, और ये कौन सा कैश फ्लो लिखा? सर ये रियल कैश फ्लो लिखा। अब इन्फ्लेशन का रेट कितना है? फोर्टी परसेंट। तो इस पे तो इन्फ्लेशन का इफेक्ट नहीं पड़ेगा, पर इस पे फोर्टी परसेंट ऐड होगा, पचास हजार प्लस फोर्टी परसेंट सत्तर हजार। तो सत्तर हजार plus forty percent plus forty percent, ये मैंने आपको कैपिटल बजटिंग में समझाया। ठीक है सर, इस तरह से हमने अफ्रीकन रैंड ही निकाला, पर इसमें इन्फ्लेशन को एडजस्ट कर, एक्सचेंज रेट ऑलरेडी निकला हुआ है हमारा, पर याद रखना कि रुपीस का रेट दिया और ये क्या है? अफ्रीकन रैंड। सर ये डिवाइड होगा, यस डिवाइड होने पे ये आ गया। This is nominal cash flow in rupees. उसके बाद हमने इंडिया का कैश फ्लो लिखा, कौन सा वाला? रियल वाला, रियल कैश फ्लो, और उसमें इन्फ्लेशन को क्या कर दिया हमने? एडजस्ट, तो ये आ गया। अब ये वाला कैश फ्लो और ये वाला कैश फ्लो, इन दोनों को ऐड कर दिया तो ये आ गया टोटल कैश फ्लो। कहाँ कहाँ का? अफ्रीका और इंडिया का। नॉमिनल कैश फ्लो आया दोनों। डिस्काउंटिंग रेट ट्वेंटी परसेंट दिया है तो पीवीसीआई निकाल लिया। पीवीसीआई कैसे निकला बेटे? ये वाला छोड़ दो, इसको एक दो तीन, इन सबको इसमें से ये माइनस कर दिया तो ये पीवीसीआई, बस एक चीज बाकी है। क्वेश्चन में बोला है कि तीन साल बाद परपेचुअल होगा, तो मैंने क्या किया, पर ये वाला तीन ग्रोथ है नहीं है इसमें, ये वाला कैश फ्लो को यहाँ लिखा और ग्रोथ की बात ही नहीं है, ट्वेंटी परसेंट परपेचुअल होगा तो टर्मिनल वैल्यू निकला और उसको थर्ड ईयर से मल्टीप्लाई कर दिया, ये आ गया। ये माइनस में है, ये प्लस में, तो एनपीवी हालाँकि नेगेटिव आएगा पर चल जाएगा, प्रोजेक्ट को रिजेक्ट कर दिया। बस आपको प्रेजेंटेशन पर ध्यान देना, since NPV is negative project should be rejected. अच्छा क्वेश्चन था, इसको क्वेश्चन को करने का बनता है भाई, प्लीज एक बार पेन उठाओ और कर लो इस क्वेश्चन।
चले आगे क्वेश्चन फाइव, और ये क्या है सर? ये है टी वाई के, टी वाई के फाइव। और सर ये एग्जाम का क्वेश्चन है क्या कि बुक का क्वेश्चन टी वाई के फाइव है, तो देखना तो जरूर अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज़ देखना। तो पूरी उम्मीद है कि आपको दिख रहा होगा। जो प्रॉब्लम आई ना जिसका बोर्ड नोट्स नहीं है, तो मैंने इस तरह से किया, तो आप मैनेज करोगे यार। देखा एक्स वाई जेड कंपनी है और जो कहाँ की है sir, in India, Indian company. Sir colour change, manufacture very high quality modern furniture and sell to a small number of retail outlet in India and Nepal. ठीक है, टफ कंपटीशन है और मार्केटेबल बहुत सारी बातें बता रखा है, और क्वालिटी हमारे यहाँ के इंडियन वुड की क्वालिटी थोड़ी सी महँगी है, इसलिए हमारा टारगेट क्वांटिटी पे है। तो हम क्या कर रहे हैं, हम इंपोर्ट कर रहे हैं लकड़ी कहाँ से, नेपाली सप्लायर से। सिंपल सी बात है, हम फर्नीचर बनाते हैं, फर्नीचर इंडिया में भी बिकता है, नेपाल में भी बिकता है, ठीक है। अब यार लकड़ी कहाँ से खरीदी जाए, तो हमने डिसाइड किया कि यार इंपोर्ट कर लेते बल्क में, कहाँ से, नेपाल से, और फर्नीचर बनाते और इंडिया में भी बेचते, नेपाल में भी बेचते। सिंपल सा कॉन्सेप्ट ये, और कैश फ्लो दे रखा है, कौन कौन सी करेंसी में, नेपालीज करेंसी में दे रखा है और इंडियन करेंसी में देख रहा है। अब ध्यान से देखो नेपालीज करेंसी में, क्योंकि बल्क में वहाँ से लकड़ी खरीद रहा है तो Nepali currency minus twenty five millions जा रहा है। और फिर फर्नीचर बना भाई आज, और फर्नीचर इंडिया में भी बेच रहा है, नेपाली करेंसी में भी, इंडिया में भी, नेपाली करेंसी में भी, इंडिया में भी, नेपाली करेंसी में। ओके, अब हमें करना क्या है, होम करेंसी की फॉरेन करेंसी। मैंने कहा ना अधिकतर हम होम करेंसी अप्रोच से ही क्वेश्चन बना। और उसने बोला भी है कि एक्स वाई जेड जो है इवेलुएट करोगे, डिस्काउंटिंग रेट आपको कितना परसेंट लेना है, नाइन परसेंट, और जितना नेपाली कस्टमर जो इनवॉइस करते हैं वो नेपाली करेंसी में करते हैं हम लोग, ठीक है। बोले उसको आप कन्वर्ट कर दीजिए इंडियन करेंसी में, तो उसके लिए फॉरवर्ड रेट लगेगा। ओके, और स्पॉट रेट कहीं ना कहीं दिया होगा, एक्सचेंज रेट दे दिया है, सर इन्फ्लेशन रेट दिया दिया है नाइन परसेंट। तो सर ये रियल कैश फ्लो है कि नहीं भाई, नहीं, ये रियल, ये नॉमिनल है। ओके, तो इसको अब हमको वापस, अ, नॉमिनल है, अगर रियल होता तो पहले हमको इसमें इन्फ्लेशन का एडजस्टमेंट करना पड़ता, अभी करने की जरूरत ही नहीं है, बस आपको कन्वर्ट करने वाला काम बचा। बस इसके लिए फॉरवर्ड रेट और फॉरवर्ड रेट आप निकाल सकते हैं। और ये दिया नेपाली करेंसी 1.6, मतलब दिया नेपाली करेंसी पर रुपीस। फॉरवर्ड रेट निकालोगे, किसके मदद से निकालोगे सर, हम निकालेंगे नाइन परसेंट और एट परसेंट की मदद से। और जैसे ही फॉरवर्ड रेट निकलेगा सबसे पहले इसको कन्वर्ट कर देना रुपीस में, और ये तो रुपीस में दोनों को ऐड कर देना और नाइन परसेंट से डिस्काउंट। क्या होगा मैं नेपाली करेंसी है, ये फॉरवर्ड रेट मैंने निकाल कर दिखाया नहीं है, पर निकाल लिया था आप लोगों ने। इसको कन्वर्ट कर दिया रुपीस में, ठीक है सर, डिवाइड ही होना था, यस, इससे ये डिवाइड हुआ तो ये आ गया। और कैश फ्लो इंडियन रुपीस में दिया है, दोनों को ऐड कर दिया, नाइन परसेंट से डिस्काउंटिंग कर दिया तो एनपीवी नेगेटिव आ गया, और एनपीवी नेगेटिव है तो प्रोजेक्ट शुड बी रिजेक्ट। अब उन्होंने पूछा है मॉडिफाइड आईआरआर, री इन्वेस्टमेंट रेट दिया होगा, मॉडिफाइड आईआरआर बोला, मॉडिफाइड आईआरआर, मॉडिफाइड आईआरआर क्या होता, आईआरआर क्या होता वो हमको पता। मॉडिफाइड आईआरआर मैंने पहले भी करवाया है कहीं ना कहीं, सीए इंटर का बेसिकली रियलाइज्ड यील्ड या रियलाइज्ड वाईटीएम वो भी पढ़ाया है, पर याद नहीं होगा तो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो कैश फ्लो आएगा इसको हम री इन्वेस्टमेंट करेंगे, इसको हम कहाँ तक पहुंचाएंगे, लास्ट तक, लास्ट में जोड़ देंगे और पैसा जा रहा आज, फिर देखेंगे कि यार कितना मिला रेट, समझा रहा हूँ वो मैंने लिखा। सर ये जो पैसा आएगा 4.4791, इसको हमने 9% पे इन्वेस्ट किया एक साल दो साल के लिए, तो ये हो गया, इसको एक साल के लिए तो ये, और इन तीनों को ऐड कर दिया। फिर मैं कहता हूँ आज पैसा हम लगा रहे हैं इतना और तीन साल में आएगा इतना, डर्टी पावर को यूज किया, हम कह रहे हैं कि हर साल हम कमा रहे हैं seven point seven three. This is modified IRR. ये क्वेश्चन भी करना जरूरी है क्योंकि यही एकमात्र क्वेश्चन है इसमें मॉडिफाइड आईआरआर मांगा है। हालांकि कैपिटल बजटिंग में भी मैंने कहीं ना कहीं करवा रखा होगा मॉडिफाइड आईआरआर। सीए इंटर का टॉपिक है मॉडिफाइड आईआरआर। हालांकि जिन्होंने रियलाइज्ड यील्ड पढ़ रखा है उनको दिक्कत नहीं होगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स बहुत गंदा क्वेश्चन है, करना जरूरी है क्योंकि इसमें बहुत सारे बच्चों को confusion create. Question number six, sir module का क्वेश्चन है कि मॉड्यूल का क्वेश्चन नहीं है? तो पढ़े, इसमें क्या खास बात है समझा रहा हूँ। लिखा sir DD limited company based in India manufacture good quality of leather bags वगैरह इंडिया और यूएस में सेल करते हैं, और, अ, लेदर की क्वालिटी इंडिया में बहुत ही महंगी है, ठीक है, बहुत हाई है, इसलिए हम रिव्यू कर रहे हैं प्रपोजल का और हम सोच रहे हैं कि क्यों ना बल्क में खरीद ले यूएस सप्लायर से। तो ये सर वैसी वाला क्वेश्चन नेपाली वाला, बस एक दिक्कत है ना यार, इंडियन, अ, कैश फ्लो दे रखा इंडियन रुपीस में और ये सब कुछ दे रखा, और किस में दे रखा, नॉमिनल कैश फ्लो दे रखा। तो चलो रियल की जरूरत नहीं है, इसमें इन्फ्लेशन ऐड नहीं करना, ऑलरेडी इन्फ्लेशन ऐड है। अब देखो यूएस में बल्क में खरीद रहा है वहां से लेदर, तो इस सर ये ट्वेंटी फाइव डॉलर जा रहा है, ठीक है। अब आएगा फाइव सेवन एट और रुपीस का, यहां तक तो जो पिछला क्वेश्चन है वैसे ही था, यहां तक कोई दिक्कत नहीं, यहां हद कर दिया इंस्टीट्यूट।
400, 450, 500, 600, ये है क्या चीज लिखा है शब्द। If not imported, imported cost of leather to be purchased in India, इसका मतलब क्या है? यही दिक्कत बस। इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब है अगर हम इंडिया से इंपोर्ट, अगर देखो दूस-, दो पहला मीनिंग जो मेरे मन में आया सर, क्योंकि हम यूएस से बल्क में हम इंपोर्ट कर रहे हैं, अगर हम यूएस से इंपोर्ट नहीं करते तो हमें इंडिया से खरीदना पड़ता, और इंडिया से खरीदना पड़ता तो इतने का पड़ता। एक्चुअल में लॉजिक यही था, पर इंस्टीट्यूट ने कुछ और ही कर रखा। उन्होंने क्या इंटरप्रिटेशन ले रखा है कि भाई देखो जो लेदर हम यहाँ से बल्क में खरीद रहे हैं ठीक है, लेदर बहुत सारा लग रहा है, और जो हम यहाँ से, यहाँ से जो खरीदा खरीदा, और जो यहाँ से नहीं खरीद पाए वो हम इंडिया से खरीद रहा है। सर रॉन्ग इंटरप्रिटेशन है आपकी, हाँ मैं जानता हूं, पर करना ऐसे ही पड़ेगा। जितना लेदर हमने यहाँ से खरीदना था खरीद लिया, और बचा कुचा लेदर हमें और भी तो लगता होगा, और बचा कुचा हम यहाँ से खरीद रहे हैं। मतलब ये सर ये कॉस्ट हो गया है। यस, हालाँकि गलत इंटरप्रिटेशन है, आप जितनी गालियाँ देना है दे दो, कोई फर्क नहीं पड़ना मुझे, पर मुझे वो जो इंस्टीट्यूट ने करवाया मैं वैसे करूँ, गलत है, टोटली गलत। मतलब सर इतना लेदर डॉलर में खरीदना पड़ेगा, इतना पैसा आएगा और इतना हमारे पास से और जाएगा, यस, क्योंकि जो लेदर यहाँ खरीद लिया खरीद लिया, बचा हुआ लेदर हमको इंडिया से खरीदना पड़ेगा। ऐसा इंटरप्रिटेशन मैंने कर लिया, गलत। डिस्काउंटिंग 9% से करना है, ठीक है, जितना भी इनवॉइस किया जाता है वैसे ही क्वेश्चन है, सब कुछ वैसे ही है। It means अगर अब आगे मैं इसको ना भी समझाऊं तो कोई बात नहीं। पहला काम है आप फॉरवर्ड रेट निकालोगे, निकल गए सर। उसके बाद आगे चलें तो ये तो हम वैसे भी कर रहे थे, यस, इसको हमने एक्सचेंज रेट से मल्टीप्लाई किया, कैश फ्लो आ गया, ये कैश फ्लो आ गया। बस ये थोड़ा सी बात आपको हजम होगी नहीं, पर करना पड़ेगा। और ये नेगेटिव, नेगेटिव ही आना था, जब इतना माइनस माइनस दिखाओगे तो नेगेटिव ही आएगा। प्रोजेक्ट को रिजेक्ट कर दीजिए, हालाँकि टोटली गलत क्वेश्चन करवा रहा हूँ। ओके सर, आगे चले। क्वेश्चन नंबर 7 अच्छा क्वेश्चन है, डी वाई के फोर। ओके सर, देखिए एक बार इसको भी देख पढ़ते हैं। A multinational company is planning to set up a subsidiary company in India. कोई यूएस की कंपनी है, यस, और इंडिया में वो फैक्ट्री खोलना चाहता है। कोई यूएस की कंपनी अभी इंडिया में क्या कर रही थी, एक्सपोर्ट।
एक्सपोर्ट कर रही थी, कोई यूएस की कंपनी इंडिया में, यूएस की कंपनी इंडिया में एक्सपोर्ट कर रही थी, ठीक है, पर यार डिमांड बहुत ज़्यादा था, कंपटीशन बहुत ज़्यादा था, बाकी सारी कंपनी भी अपना प्रोजेक्ट यहाँ इंडिया में लगा रही थी, तो यूएस वाली कंपनी ने सोचा कि यार हम क्यों एक्सपोर्ट करें भाई, वहीं फैक्ट्री लगाते वहीं से काम निकालते हैं। तो उन्होंने कहा यार अब एक्सपोर्ट वाला काम करते ख़त्म करते, चलो ना यार इंडिया में प्रोजेक्ट लगाते हैं, और प्रोजेक्ट लगाते हैं तो अगर हम अपनी करेंसी में, यूएस का रहने वाला, मैं सोच रहा हूँ मैं इंडिया में प्रोजेक्ट फैक्ट्री लगाता हूँ तो वहाँ मेरा कितना जाएगा, बोले डॉलर फाइव हंड्रेड मिलियन लगेगा भाई। मैं अपने हिसाब से सोच रहा हूँ, इंडिया में यूएस वाला हूँ ना यार, मैं उस हिसाब से सोच रहा हूँ। और इसके अलावा वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट लगेगा पचास मिलियन। डेप्रिसिएशन का मेथड कौन सा, एसएलएम। अभी जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं वो कितना मिलियन एक्सपोर्ट कर रहे हैं, बोले टू मिलियन यूनिट एक्सपोर्ट करते हैं, अस्सी डॉलर में बेचते हैं और वेरिएबल कॉस्ट आता है चालीस रुपये, चालीस डॉलर। चूंकि हम यूएस में ही फैक्ट्री लगा रहे हैं, यूएस में नहीं इंडिया में फैक्ट्री लगा रहे हैं, तो वो जो एक्सपोर्ट कर रहे थे ना वो तो बंद हो जाएगा, यस वो तो बंद हो जाएगा। तो सीएफओ है उन्होंने और कुछ इन्फॉर्मेशन बताया कि वेरिएबल कॉस्ट, क्योंकि हम प्रोडक्शन करेंगे इंडिया में तो डॉलर ट्वेंटी का वेरिएबल कॉस्ट लगेगा। इसको ये एक्चुअली फॉरेन करेंसी अप्रोच वाला कोई क्वेश्चन ही नहीं है, इसमें कोई कन्वर्जन वाला नहीं है, ये सिंपल कैपिटल बजटिंग का क्वेश्चन है और कुछ नहीं। ठीक है सर, बीस डॉलर पर यूनिट लगेगा हमको वेरिएबल कॉस्ट। इसके अलावा एडिशनल फिक्स कॉस्ट लगेगा तीस मिलियन डॉलर। इसके अलावा एलोकेटेड फिक्स कॉस्ट लगेगा three million dollar. Decision making में एलोकेटेड फिक्स कॉस्ट को हम इग्नोर कर देते हैं। कॉन्सेप्ट इंटर में पढ़ा होगा या मैंने समझाया होगा क्लास। प्रोडक्शन कैपेसिटी है पाँच साल, प्रोडक्शन कैपेसिटी है पाँच मिलियन यूनिट्स का हम प्रोडक्शन, और पहले जब एक्सपोर्ट करते थे सिर्फ टू मिलियन यूनिट्स बिकती थी, अब पाँच मिलियन यूनिट्स का हम प्रोडक्शन कर सकते। लाइफ है पाँच साल, ठीक है सर। और साथ में वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट नहीं, एग्जिस्टिंग अब भी वर्किंग कैपिटल पचास मिलियन लगने वाला था, पचास मिलियन लगेगा, हम फैक्ट्री ओपन कर रहे थे, लेकिन जब हम एक्सपोर्ट करते थे ना तो भी हमारा वर्किंग कैपिटल लगा हुआ था, और कितना लगा हुआ था, पंद्रह मिलियन। मतलब सर एडिशनल हमें वर्किंग कैपिटल थर्टी फाइव मिलियन का ही लगेगा। आगे लिखा है export of the product in coming year will decrease to 1.5 million unit in case the company does not open subsidiary company in India. अभी एक्सपोर्ट कितना कर रहे थे पास्ट में, टू मिलियन यूनिट्स। अब इनका कहना कि भैया आगे फ्यूचर में हमको ऐसा लगता है कि हम टू मिलियन यूनिट्स नहीं बेच पाएंगे इंडिया में, अगर हम सिर्फ एक्सपोर्ट ही करते हैं तो 1.5 मिलियन ही यूनिट्स बेच पाएंगे।
That's it. और क्या बोला, टैक्स का रेट है 35%, रिक्वायर रेट है टू 12%। अब मेरी बात समझना कि क्या है कॉन्सेप्ट, क्या लॉजिक, क्या क्वेश्चन, क्या कहना चाहता हमको इंक्रीमेंटल अप्रोच से क्वेश्चन बनाना। अगर हम एक्सपोर्ट करते तो क्या होता सर, 1.5 मिलियन यूनिट्स बेचते, ठीक है, कितने के हिसाब से, अस्सी डॉलर के हिसाब से चालीस डॉलर वेरिएबल कॉस्ट आता, तो हम सीएफएटी कितना कमाते टैक्स वैक्स काटने के। तो फिर क्या निकलता, ये निकलता सीएफएटी ऑफ ओल्ड मशीन या सीएफएटी एग्जिस्टिंग सीएफएटी। फिर हम कहते हैं कि अगर हम न्यू प्लांट लगाते, फैक्ट्री लगाते हैं इंडिया में, तो हम सीएफएटी कितना कमाते, और उन दोनों के बीच का डिफरेंस आता इंक्रीमेंटल सीएफएटी। ये जो हम एक्स्ट्रा खर्चा करने वाले हैं ना, तो इसकी वजह से एक्स्ट्रा कितना कमाएँगे, वही मैंने यहाँ अगर देखोगे ध्यान से, इंडिया में प्लांट लगाया जा रहा है, एक्सपोर्ट करने पे टू मिलियन, टू मिलियन का काट दो 1.5 मिलियन और ये और 60 से मल्टीप्लाई कर दें। अगर हम एक्सपोर्ट नहीं करते, इंडिया में फैक्ट्री लगाते हैं तो कितना लगेगा, बोले कॉस्ट लगेगा 500 मिलियंस, वर्किंग कैपिटल लगेगा 50 मिलियन, हालाँकि 50 मिलियन नहीं लगेगा, 35 मिलियन से लगेगा। डेप्रिसिएशन का मेथड है एसएलएम लाइफ, वो सीएफएटी वगैरह निकाल लेंगे। कितना यूनिट्स बनाएँगे, 5 मिलियन, वेरिएबल कॉस्ट कितना है 20 पर यूनिट और फिक्स कॉस्ट कितना है डॉलर थर्टी मिलियन। चलो निकाल कर देखिए क्या सेल्स। सबसे पहले अगर हम एक्सपोर्ट करते तो सीएफएटी क्या होता, अगर हम एक्सपोर्ट करते तो हम 1.5 मिलियन ही बेच पाते, 2 मिलियन हमारे काम का नहीं है, 80 के हिसाब से तो ये आता पीबीटी, डेप्रिसिएशन का कोई चक्कर ही नहीं है, तो टैक्स माइनस करते तो ये आता सीएफएटी। अगर हम एक्सपोर्ट करते, हम फैक्ट्री नहीं ओपन करते इंडिया में, तो अगर हम इंडिया में फैक्ट्री ओपन करते तो क्या होता, तो बोले फिर हम 5 मिलियन यूनिट्स 80 के हिसाब से बेचते, वेरिएबल कॉस्ट लगता, फिक्स कॉस्ट लगता, डेप्रिसिएशन, ये सीएफएटी दो सौ दस पॉइंट फाइव जीरो मिलियन। तो सर उस हिसाब से हमको एक्स्ट्रा कितना लग, कितना आता हमारे पास, this is incremental CFA, यहाँ तक ठीक है। फिर वही वाला टेबल बना लेंगे हमारे कैपिटल बजटिंग वाला, कॉस्ट ऑफ मशीन या कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट और वर्किंग कैपिटल। वर्किंग कैपिटल 35 क्यों लिया, क्योंकि एक्स्ट्रा कितना लग रहा 35। इंक्रीमेंटल सीएफएटी 5 साल तक, और इंक्रीमेंटल वर्किंग कैपिटल का मतलब 5 साल बाद जब हम प्रोजेक्ट को बंद कर देते तो वापस कितना मिलता। अगर हम प्रोजेक्ट, अगर हम एक्सपोर्ट ही करते तो 15 मिलियन तो हमारा रिकवर होता होता, पर अब कितना मिलियन रिकवर होगा 50, तो एक्स्ट्रा वर्किंग कैपिटल कितना रिकवर हो जाता 35 मिलियन। ठीक है, एनपीवी आ जाता, एनपीवी पॉजिटिव तो प्रोजेक्ट को कर लेते।
ओके सर, क्वेश्चन अच्छा था क्या? क्वेश्चन अच्छा है। कुछ बच्चों को यहाँ डाउट आया था कि सर लास्ट में तो 50 मिलियन वापस मिल जाएगा। बेटे मैं बात उसकी नहीं कर रहा हूँ, अगर आप फैक्ट्री नहीं ओपन करते तो भी तो 15 मिलियन रिकवर होता ना। अब 50 हो रहा है तो एक्स्ट्रा कितना रिकवर हो रहा है? 35 मिलियन, ठीक है। ओके सर, इसमें कोई खा-, कुछ खास था क्या? कुछ खास नहीं था, क्वेश्चन अच्छा था बाकी। चले अगले क्वेश्चन पे। हम्म, क्वेश्चन नंबर 10 में ऐसा कुछ नहीं है जो मुझे आप देखा, सिंपल क्वेश्चन है तो आप कर भी, ये सिंपल क्वेश्चन है। एफ ए टी निकालना है, क्वेश्चन नंबर 11 अच्छा क्वेश्चन है, T Y K two, T Y K two पढ़े क्या? हमारी बुक में क्वेश्चन नंबर 11 क्वेश्चन जो भी होगा देख लोगे। US based company is planning to set up software, software development in India. कोई यूएस की कंपनी है, वो सॉफ्टवेयर बनाने का सोच रही है और कहाँ बनाने का सोच रही है? इंडिया में। हमारी बुक में ये 12 है, टी वाई के 12। हाँ, तो मैं क्या कह रहा था, मैं ये कह रहा था कि कोई यूएस की कंपनी है जो सॉफ्टवेयर इंडिया में बनाने का सोच रही है। क्यों? क्योंकि यहाँ स्पेशलिस्ट है और जिससे हमारा कम पैसों में सॉफ्टवेयर बन सकता है। यूएस की कंपनी इसलिए इंडिया के सॉफ्टवेयर बनाने का सोच रही है और सॉफ्टवेयर डेवलप करके वो वापस ले जाएगी यूएस। और यूएस क्योंकि इंडिया वाले छोड़ेंगे नहीं, इंडिया वाले बोलेंगे टैक्स देना पड़ेगा भैया। हम ये मान के चल रहे हैं कि यूएस यहाँ सॉफ्टवेयर बनाने का सॉफ्टवेयर, हम देखो टैक्स तो लेगी इंडियन गवर्नमेंट। अब इंडियन गवर्नमेंट टैक्स लेगी तो इंडियन गवर्नमेंट क्या कहेंगे, देखो भैया सॉफ्टवेयर जितने का बनेगा, यहाँ से अगर सॉफ्टवेयर बनाकर बेचा जाता दूसरे को तो कितने का बिकता, this is transfer pricing. तो बोले दूसरी कंपनी को यहाँ से सॉफ्टवेयर बनाकर बेचा जाता तो बोले 10 मिलियन का बिक जाता। तो सेलिंग प्राइस, क्योंकि टैक्स हमको निकालना पड़ेगा, तो बोले टैक्स निकालने के लिए हम ये मानेंगे कि यहाँ से जब आप वापस सॉफ्टवेयर ले जाओगे तो उसका जो ट्रांसफर प्राइसिंग है वो सेलिंग प्राइस हम कितना मानेंगे, 10 मिलियन डॉलर मानेंगे और उस हिसाब से आपसे टैक्स वसूल करेंगे। यूएस की कंपनी बोले ठीक है, सॉफ्टवेयर बनाया जा रहा है, ये बन गया सॉफ्टवेयर, बोले हम इसको वापस खरीद लेंगे कितने मिलियन का, 10 मिलियन का, उसके हिसाब से इंडियन गवर्नमेंट आप टैक्स ले लेना। सिर्फ टैक्स कैलकुलेट करने के लिए ट्रांसफर प्राइसिंग का।
The unit will remain in existence in India for one year, सिर्फ एक साल के लिए यूनिट रहेगी इंडिया में जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का काम करेगी। और यूएस बेस्ड कंपनी को टैक्स, भाई इस टैक्स निकालेंगे तो टैक्स लगेगा तीस परसेंट, ठीक है, और विथ होल्डिंग टैक्स लगेगा टेन परसेंट इन इंडिया, ठीक है, और will not be eligible for tax credit in US. The software develop will be sold in the US market, और यूएस में बोले वो बारह मिलियन का बिक जाए। Other estimates are as follows. जी सर किया क्या जा रहा, कुछ नहीं करना है भाई, यूएस की कंपनी कर क्या रही है, सॉफ्टवेयर बना रही है। सॉफ्टवेयर बनाने में जो भी कॉस्ट लगेगा वो कितना लगेगा, साथ में साथ में साथ में टैक्स भी लगेगा, साथ में विथ होल्डिंग टैक्स भी, सब दे लेकर देखेंगे कॉस्ट कितना पड़ रहा है। और जब हम लेकर आएँगे, मैं यूएस का हूँ, मैं सोचो ना यार, मैं यूएस का हूँ, मैं सोच रहा हूँ भैया सॉफ्टवेयर बनाने में कितना खर्चा है, बोले मटेरियल लेबर वगैरह, मैंने कहा वो सब जोड़ लो, और साथ में इंडियन गवर्नमेंट छोड़ेगी नहीं टैक्स लेगी, बोले वो भी जोड़ लीजिए, और क्या बोले विथ होल्डिंग, चलो वो भी जोड़ लीजिए, सब मिलाकर कॉस्ट कितना पड़ा इन डॉलर्स, इन रुपीज में निकलेगा, उसको हम डॉलर्स में कैलकुलेट कर लेंगे। बोले इन डॉलर कितने का, क्योंकि बोले मैं क्या करने वाला हूं, मैं इसको तो यूएस में ही बेचूँगा, और यूएस में कितने का बिक जाएगा, बोले डॉलर ट्वेल्व मिलियन का बिक जाएगा यूएस में। तो मैं क्या कोशिश कर रहा हूं, मैं यूएस का पर्सन हूँ और मैं ये कोशिश कर रहा हूँ इंडिया में अगर सॉफ्टवेयर डेवलप किया जाए, टैक्स वैक्स लगेगा, सब जोड़ने के बाद मुझे कितना कॉस्ट पड़ रहा है, क्या ये ट्वेल्व मिलियन से ज़्यादा पड़ रहा कि कम पड़ रहा है कॉस्ट। तो बोले इसके लिए रेंट लगेगा पंद्रह लाख रुपए का, ठीक है भाई, इसके लिए मैन पावर कॉस्ट लगेगा चार सौ रुपये पर मैन आवर, और ये अस्सी सॉफ्टवेयर और टेन आवर ईच डे लिखा हुआ है, और एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट लगेगा बारह लाख रुपए, और ये एक्शन रेट है, और एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन है। तो चलो देखिए कॉस्ट कितना पड़ा, ये सब सारी कहानी है, देखते कॉस्ट कितना। सबसे पहले इंडियन गवर्नमेंट क्या बोल रही थी, इंडियन गवर्नमेंट सबसे पहले टैक्स का अमाउंट निकालो सबसे पहले। तो ये इंडियन गवर्नमेंट क्या बोल रहे थे, बोले हम मानेंगे कि दस मिलियन डॉलर का आपको सॉफ्टवेयर बेच देंगे। हमने कहा ठीक है, अड़तालीस हज़ार के हिसाब से, फोर्टी एट के हिसाब से, तो बोले इतने का आप हमको सॉफ्टवेयर बेच दोगे झूठ मूठ में, टैक्स निकालने के लिए काम हो रहा है। अब मैंने कहा भाई खर्चा तो काटोगे, ऐसा तो नहीं कि आप सेल्स पर टैक्स लोगे। बोले नहीं खर्चा काटो ना, कितना काट रहा है। बोले रेंट लगेगा, मैन पावर कॉस्ट लगेगा, ये सब खर्च बोले ग्यारह लाख, ये आ गया वन वन नाइन, ग्यारह करोड़ पंचानवे लाख रुपया का खर्चा आया। उस हिसाब से बोले प्रॉफिट बिफोर टैक्स है। अब इंडियन गवर्नमेंट कहेगी टैक्स, बोले टैक्स थर्टी परसेंट, बोले ये आ गया, और इस पे बोले विथ होल्डिंग टैक्स भी लेंगे। हमने कहा ये भी ले लो विथ होल्डिंग टैक्स, हालाँकि विथ होल्डिंग टैक्स का यहाँ कॉन्सेप्चुअल गलत है, पर बोले विथ होल्डिंग।
अब बताओ कि कितना रुपीस में खर्च आ रहा है इंडिया में सॉफ्टवेयर बनाने। एक तो ये एक्सपेंसेस और ये एक टैक्स और ये, इन तीनों को ऐड कर लिया तो इतना कॉस्ट इन रुपीस, और डॉलर में 48 के हिसाब से कन्वर्ट किया तो इतना डॉलर, मिलियंस में इतना डॉलर कॉस्ट पड़ रहा है अगर हम इंडिया में सॉफ्टवेयर डेवलप करें तो। Tax wax, withholding tax wax सब पकड़ के इतना डॉलर बनने दो, क्योंकि यूएस में हमारा कितने का बिकने वाला है, 12 मिलियन का, तो बना लो इंडिया में, एक्सेप्ट कर लेते। टैक्स भी लेने के बावजूद भी सब कुछ खर्चे ऐड करने के बाद भी इतना ही तो कॉस्ट पड़ रहा है, ठीक। तो project should be accepted. Question number 12 exam में आया हुआ था क्वेश्चन, हालाँकि क्वेश्चन बेकार है, एक ही जगह गड़बड़ी है। हो क्या रहा था एक बार पढ़ ले क्या, हाँ, कर ही लेते सर, बुक में है सर, बुक में ये कौन सा क्वेश्चन है, बुक में ये 13 है, हमारी बुक में देखोगे तो 13 है, ठीक है। देखिए एक बार लिखा, propose foreign investment involve creation of a plant with 1 million units, बोले 1 मिलियन यूनिट्स बनाने का सोच रहे, और सेलिंग प्राइस कितने के हिसाब से, दस डॉलर के हिसाब से। तो सर ये निकल गया सेल्स, एक यूनिट पर दस डॉलर, तो एक मिलियन पर दस मिलियन डॉलर, ये आ गया sales. Current exchange rate of, बोले अभी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितना है, डॉलर छः पर यूनिट, बट डॉलर जो है वो 10% से डिक्लाइन हो सकता है या 15% से डिक्लाइन हो सकता है। The change in local cost of production and probability from the expected current level will be, अब ध्यान से देखना, बोले डिक्लाइन कितना परसेंट हो, अब यहाँ समझना, ऊपर से बातें समझ में नहीं आ रही, यहाँ से आ जाएगी। ये क्वेश्चन इंस्टीट्यूट का है, एग्जाम में आया था जनवरी 2021 में, इसलिए करवा। बोले डॉलर या तो डिक्लाइन नहीं भी हो सकता, या तो 10% से डिक्लाइन हो सकता है, या तो 15% से डिक्लाइन हो सकता है। बोले इसकी वजह से जो छह रुपए पर यूनिट है ना, ये छह ही लगेगा, या पाँच रुपए सत्तर पैसे भी हो सकता है, या पंद्रह, या पाँच रुपए फोर्टी फाइव भी हो सकता है, पाँच रुपए पैंतालीस डॉलर भी हो सकता है पर यूनिट। और इस बात की प्रोबेबिलिटी ये है, बात समझना, सेलिंग प्राइस में कोई चेंज नहीं होगा, लेकिन कॉस्ट पर यूनिट में चेंज हो जाएगा।
और इस बात की प्रोबेबिलिटी 40 परसेंट, फोर्टी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट। और डेप्रिसिएशन है वन मिलियन डॉलर किस पे, करंट रेट ऑफ एक्सचेंज, और टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट। सबसे पहले एनुअल सीएफएटी निकालना under all three different scenario, अलग अलग सिनारियो से हमें सीएफएटी निकालना है। सबसे पहले सोचिए, सेल्स तो आ जाएगा सेम, कॉस्ट आएगा one million into six, one million into five point seven, one five point four five, वही मैंने किया। ठीक है सर, तो ये आ गया सर सीएफबीटी। फिर डेप्रिसिएशन का चक्कर, इस रेशियो में, इस रेशियो में डॉलर जो डिक्लाइन हुआ ना, उसी रेशियो में भाई साहब उन लोगों ने क्या किया, उन लोगों ने डेप्रिसिएशन भी डिक्लाइन कर दिया। इसका मुझे लॉजिक समझ में नहीं आया है। दस लाख माइनस टेन परसेंट और माइनस फिफ्टीन परसेंट ना करके उन्होंने दस लाख माइनस फिफ्टीन परसेंट किया है। अ, कोई लॉजिक नहीं है। अगर आप कहोगे कि नहीं यार लॉजिक पे जाओगे, बिल्कुल। हालाँकि मैं बहुत सारी बातें इसको समझाया कि यार इसको ऐसे रट लेते, रटना ही है अल्टीमेटली और कुछ। तो पीबीटी आया, टैक्स और फिर सीएफएटी आ गया और कुछ अलग अलग सिनारियों के हिसाब से सीएफएटी आया। It means इसमें जो दिक्कत है वो किसमें है, डेप्रिसिएशन में। मैंने पहले भी बोला था आपको याद करना। ओके, फिर दूसरे नंबर पे एक्सपेक्टेड सीएफएटी मांगा है, वो तो आप निकाल ही लोगे। एक्सपेक्टेड सीएफएटी में तो कोई दिक्कत नहीं। अब आगे क्या बोला, viability of investment proposal assuming an initial investment dollar twenty five million, ठीक है भाई twenty five million on plant and working capital with required discounting किससे करना है, ग्यारह परसेंट से। और सीएफएटी जो ग्रो होगा वो कितने परसेंट से होगा, थ्री परसेंट इन परपेचुअल। तो ये जो सीएफएटी निकाला है आपने, ये सीएफएटी कब का है, आज का है कि फ्यूचर का? फ्यूचर का है, इसमें ग्रोथ रेट ऐड नहीं होना चाहिए। इंस्टीट्यूट ने यहाँ भी ग्रोथ रेट ऐड किया है, इसका भी मुझे कोई सेंस नजर नहीं आता। परपेचुअल समझ में आता है, पर ये तो हमारा है ही ऑलरेडी एक साल बाद का। अगर आप कह रहे हो ये आज का है तो टोटली गलत है। मतलब सर ये क्वेश्चन अल्टीमेटली याद करना पड़ेगा। यस सर, छोड़ सकते कि छोड़ भी सकते, एग्जाम में आया हुआ, एएफएम के मॉड्यूल में नहीं डला हुआ है, पर मैंने कर, ठीक है। तो ये था हमारा इंटरनेशनल कैपिटल बजटिंग। ओके, अब इसी में एक टॉपिक आता है एडीआर जीडीआर वाला, और उसका क्वेश्चन भी आता है, तो एक बार वो भी देख ले, क्या टेंशन खत्म करें।
जैसे यार रिलायंस है और रिलायंस को जो फंडिंग करनी है वो इंडिया से नहीं करनी, उसे डॉलर में पैसा चाहिए, वो यूएस से फंडिंग करना। अगर इंडिया से फंडिंग करना चाहते तो शेयर्स इश्यू करेंगे, पर उन्हें जो पैसे चाहिए वो चाहिए डॉलर में, डॉलर 500। अब यूएस से फंडिंग करना तो यूएस में जो इश्यू करेंगे वो शेयर्स इश्यू नहीं करेंगे। यूएस से अगर पैसा आपको लेना है तो वहाँ एडीआर इश्यू किया जाएगा, अमेरिकन डिपॉजिट रिसिप्ट। लॉ के हिसाब से बहुत कुछ घूमेगा, मैं लॉ में बहुत ज़्यादा नहीं जा रहा। ऐसे ही अगर हमको अगर लंदन से पैसे लेना है, फंडिंग करना है, तो फिर जीडीआर इश्यू करना पड़ेगा। अमेरिका के अलावा कहीं और से भी इश्यू करना पड़ेगा, उसको बोलते हैं ग्लोबल डिपॉजिट। सर ये हमको पता चला। अब सर इश्यू कैसे करते हैं, तो हम कहते हैं यार शेयर कितने का रिलायंस का, एक्चुअल में मार्केट में अभी इंडिया के हिसाब से क्या शेयर का प्राइस चल रहा है? बोले शेयर का प्राइस चल रहा है चार सौ रुपए, हालाँकि फेस वैल्यू है सौ। और बोले क्या चार सौ रुपए में शेयर इश्यू कर रहा है? बोले नहीं, हम दस परसेंट डिस्काउंट पर शेयर इश्यू करेंगे। मतलब सर चार सौ का दस परसेंट डिस्काउंट में मतलब तीन सौ नब्बे रुपए में शेयर इश्यू करेंगे। यस। और एक जीडीआर में कम से कम तीन शेयर्स रहेंगे, तीन शेयर्स, क्योंकि यार छोटा सा फिगर नहीं चाहिए हमें, बड़ा फिगर चाहिए। बोले एक तीन भी हो सकते, दो भी हो सकते, चार भी हो सकते। तो हमें क्या है, एक जीडीआर कितने का इश्यू होगा वो निकालने के लिए आता है एक जीडीआर। तो देखें एक जीडीआर में कितना शेयर्स, तीन, और एक शेयर की कीमत कितनी सर, तो वो कर लेते हैं चार सौ का नब्बे परसेंट, ये एक शेयर की कीमत आ गई, और तीन शेयर तो सर एक हजार अस्सी रुपए का एक जीडीआर, रुपया का। बोले रुपया का नहीं डॉलर में बताओ तो भाई एक्सचेंज रेट क्या चल रहा है, एक्सचेंज रेट अस्सी रुपए चल रहा है, तो उस हिसाब से एक जीडीआर जो है वो तेरह रुपए पचास, तेरह dollar thirteen point five zero का एक जीडीआर, एडीआर या जीडीआर इश्यू होगा। बात समझने की कोशिश करना, बिल्कुल सिंपल है। पहला आएगा कि यार जीडीआर कितने में इश्यू हो, तो जो भी शेयर का प्राइस है उसको कितने में इश्यू कर रहे हो, और नंबर ऑफ ये आ गया, उसको एक्सचेंज रेट से डिवाइड कर देना, तो एक जीडीआर कितने में इश्यू हो रहा वो आ जाए। यहाँ तक ठीक। दूसरा क्वेश्चन पूछा जाएगा नंबर ऑफ जीडीआर, तो भाई आपको चाहिए कितना, बोले 500 मिलियन। बोले ठीक है, पर बोले फ्लोटेशन कॉस्ट भी लगता है, 500 मिलियन डॉलर चाहिए पर फ्लोटेशन कॉस्ट है, और फ्लोटेशन कॉस्ट कितना है, दो परसेंट। तो फ्लोटेशन कॉस्ट किस पे लगता है, बोले जितने में इश्यू कर रहे हो उस पे दो परसेंट। बात समझना, मतलब सर हमें इसको नेट, ये नेट मुझे 500 मिलियन चाहिए चाहिए नेट, तो it means ये मेरे लिए कितना परसेंट है, ये मेरे लिए 98% है। नेट काट कुटने के बाद, नेट आप ग्रॉस अप और नेट अप वैल्यू समझते हो, ये नेट वैल्यू मुझे चाहिए 500, तो 500 डिवाइडेड बाय 98%, तो सर हमें इश्यू करना पड़ेगा 510.204, इसका 2% कटने के बाद मुझे 500 मिलियन मिलेगा।
तो मुझे इतने रुपए के जीडीआर इश्यू करना पड़ेगा और एक जीडीआर है थर्टीन पॉइंट फाइव जीरो के, तो क्या नंबर ऑफ जीडीआर निकल सकता आराम से। This divided by this. Simple topic है, इसको बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड और बहुत ज़्यादा लंबा खींचने की जरूरत। आ, हमारी बुक में होगा ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन और इलस्ट्रेशन है, टी वाई के कुछ है नहीं है इसमें, सिंपल क्वेश्चन है। एक बार एक क्वेश्चन करेंगे बात खत्म। लिखा Odisha limited has propose to expand its operation for which require fund. कितना चाहिए सर? डॉलर फिफ्टीन मिलियन चाहिए, नेट नेट फिफ्टीन मिलियन चाहिए और दो परसेंट इश्यू साइज है, फ्लोटेशन कॉस्ट है टू परसेंट, मतलब पंद्रह डिवाइडेड बाय टू परसेंट नहीं, पंद्रह डिवाइडेड बाय नाइन्टी एट परसेंट। तो सर हमें जो इश्यू करना पड़ेगा fifteen point three zero six one इतने डॉलर्स के जीडीआर इश्यू करना पड़ेगा, इतने मिलियंस के। It proposes to raise the fund through GDR, ठीक है। It consider the following factor in pricing the issue. Share का प्राइस है तीन सौ रुपये, दस परसेंट डिस्काउंट पर तीन सौ इंटू नाइन्टी परसेंट इंटू कितना जीडीआर, तीन जीडीआर, तो रुपीज़ में निकल जाएगा तीन सौ इंटू नाइन्टी परसेंट इंटू तीन, तो सर आठ सौ दस रुपये का एक जीडीआर और एक्सचेंज रेट दिया है साठ, तो डिवाइडेड बाय साठ, तो एक जीडीआर होगा dollar thirty point five zero. Number of GDR कैसे निकलेगा? दिस डिवाइडेड बाय दिस, तो नंबर ऑफ जीडीआर भी निकल, वही किया, ये निकल गया, ये भी निकल गया, number of GDR, number of GDR भी निकल, मेरे ख्याल से इसमें। दूसरा बोला cost of GDR, cost of GDR कुछ नहीं है, जीडीआर मतलब इक्विटी, मतलब सर वो के ही मांग रहा है। तो कॉस्ट ऑफ जीडीआर देखते हैं, कॉस्ट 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 डिविडेंड दिया होगा, यस सर डिविडेंड है ट्वेंटी परसेंट और ग्रोथ रेट है ट्वेंटी परसेंट। तो सर सबसे पहले डिविडेंड का अमाउंट निकाल ले, क्या एक शेयर का फेस वैल्यू है दस रुपये एज्यूम किया, तो सर दो रुपये एक शेयर पे, तो एक जीडीआर में कितना शेयर्स है तीन, तो एक जीडीआर पर डिविडेंड कितना आएगा छः रुपये, डी वन। और एक जीडीआर इश्यू कितने में हो रहा है दो सौ सत्तर इंटू तीन इंटू नाइन्टी एट परसेंट, पर यहाँ हमको नेट प्रोसीड पी जीरो की जगह नेट प्रोसीड लिखना पड़ेगा, माइनस फ्लोटेशन कॉस्ट काटने पर इतना, और ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंटिंग रेट है, सॉरी ग्रोथ रेट है twenty point seven six percent. This is cost of GDR या कॉस्ट ऑफ इक्विटी।
और क्वेश्चन ये पूछेगा कि अगर यार हम जीडीआर इश्यू ना करके बैंक से पैसे लेंगे और बैंक पे 12% पे हमको पैसा मिल सकता है, तो जीडीआर से पैसा उठाना अच्छा है कि बैंक से? भाई बैंक से उठाओ, ठीक है। ऐसा वाला क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन वही वाला जहां उसने यही पूछा है, ठीक है। तो ये तो कर लोगे, that's it, ये कर लोगे, इसमें कुछ स्पेशल नहीं है। तो भाई इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट बिल्कुल सिंपल टॉपिक था, खत्म हो चुका है। प्लीज़ एक क्वेश्चन जो आरटीपी में आया है, नया क्वेश्चन है, वो करना होगा, प्लीज़ उसे कर लेना। मुझे ऐसा लग रहा है कि वो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। वो क्वेश्चन कैपिटल बजटिंग और आईएफएम मिलाकर क्वेश्चन बनाया है, तो चांसेस ज़्यादा है। Thank you so much, bye.